Hello everyone, myself Sandeep Rajbhar और आज का ये वीडियो है जो है चेकलिस्ट के ऊपर OPC one person company, जो कि एक बहुत छोटी कंपनी होती है, उसके चेकलिस्ट के बारे में देखते हैं कि एक one person company को एटलीस्ट क्या क्या कंप्लायंसेस थे जो कंप्लीट कर लेने थे। अगर अभी भी आप नहीं किए हो तो 20 दिन बहुत ज़्यादा डिले नहीं होता है, अभी भी आप कर सकते हो। एडिशनल फी के साथ डेफिनेटली आपको करना पड़ेगा, बट हाँ करना पड़ेगा। Sir what is the next thing, अगर नहीं किया तो कंसिक्वेंसेस मैं बता दूंगा और कर दिया है तो कैसे उसको चेक करना है वो भी मैं बता दूंगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। स्क्रीन पे आते हैं। देखो, आप ये वीडियो देख रहे हो मतलब आप एक one person company को या तो ओन करते हो या तो उन कंपनियों का कंप्लायंस करवाने का प्लान कर रहे हो। इन दो के अलावा और कोई थर्ड पॉसिबिलिटीज नहीं होगी। या तो आपको कंप्लायंस करना है, या तो आपको किसी का मतलब खुद का करना है, या तो किसी और का करवाना है, राइट। तो one person company के केस में क्या होता है, EGM का कॉन्सेप्ट नहीं होता है। Annual general meeting is useless concept, ठीक है, एप्लीकेबल भी नहीं होता इनके ऊपर, ठीक है। One person company compliance normally अगर मैं बात करूँ, अलग अलग एक्ट के अलग अलग कंप्लायंस होते हैं। एक आता है आपका इनकम टैक्स, ठीक है, एक आता है आपका GST, एक आता है आपका ROC, ठीक है। ये तीन मेजर कंप्लायंसेस होते हैं। इसके अलावा भी होते हैं सेक्टर वाइज कंप्लायंसेस होते हैं। आप जिस सेक्टर में हो उस सेक्टर का कंप्लायंसेस है। इंश्योरेंस सेक्टर में हो तो आपको उसका उन सेक्टरल कंप्लायंसेस करना पड़ता है। जिस भी सेक्टर में है उस सेक्टर का कंप्लायंस एप्लीकेबल हो जाता है, ठीक है। अपने अपने सेक्टर का अपना अपना कंप्लायंस होता है। क्लियर कर। EGM में क्या है, यहाँ पे क्या होता है, इनकम टैक्स, GST और ROC तीनों सेपरेट चीज होता है। ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। इन तीनों में से मान लो आप इनकम टैक्स बहुत अच्छा कंप्लायंस कर रहे हो, हर साल 10 लाख रुपए टैक्स भर रहे हो, उसके बावजूद बॉस आप GST और ROC में पेनलाइज हो सकते हो, आपको कंपनी क्लोज करनी पड़ सकती है, ठीक है। आप GST बहुत अच्छे से मेंटेन कर रहे हो लेकिन इनकम टैक्स और ROC नहीं मेंटेन है तो भी नहीं चलेगा। आप दो को मेंटेन कर रहे हो, एक मेंटेन नहीं है तो भी नहीं चलेगा, आपको मेंटेन तीनों करके रखना होगा, ठीक है। अभी जब मैं तीनों एक्ट के अंदर बोलूँ ना तो एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है डॉक्यूमेंटेशन का, ठीक है। इनकम टैक्स में भी आता है डॉक्यूमेंट्स और फाइलिंग, GST में भी आता है डॉक्यूमेंट और फाइलिंग, ROC में भी आता है आपका डॉक्यूमेंट और फाइलिंग, ठीक है, सब में आता है। अब इनकम टैक्स के लिए डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है सर? इनकम टैक्स और GST के जो डॉक्यूमेंटेशन अगर मैं बोलूँ ना तो लगभग लगभग कहीं ना कहीं मिलते जुलते होते हैं। कैसे? इनकम टैक्स और GST के अंदर आपकी इनवॉइसेस जो हैं, आपके बिल जो हैं, वो सारे आपके पास प्रिजर्व होने चाहिए। बेसिकली डॉक्यूमेंट के रूप में यही प्रिजर्व करना पड़ता है, ठीक है। आपके सारे जितना भी आपने परचेस किया है, सेल किया है, जो पार्टी है, जो भी है, आपके पास वो सब सेव्ड होना चाहिए, वो सब आपके पास है, that's well and good, that's sufficient, ठीक है। नेक्स्ट ये आता है आपका फाइलिंग। अब अगर फाइलिंग में क्या होता है ना, अगर आप फाइलिंग ऑन टाइम नहीं करते हो तो आपके ऊपर इमीडिएट पेनल्टी लगती है। डॉक्यूमेंटेशन आप कंप्लाई नहीं मेंटेन करते हो तो पेनल्टी इमीडिएटली लगती है। हो सके कल को डिमांड करता है तो आपको सपोर्टिंग के रूप में देना पड़ेगा। This is the possibilities, but ऐसा नहीं है कि एकदम देना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है।
वो वहाँ पे आप चैलेंज भी कर सकते हो, ऑप्शन रहता है। बट फाइलिंग का क्या है ना, इमीडिएट पेनल्टी लगता है। फाइलिंग में क्या क्या आता है सर, इनकम टैक्स का ITR आता है, income tax return, income tax IT, income tax return, और GST में आता है GST return. ये दोनों आपकी कंपनी का I am very much sure आपका ऑन टाइम फाइल हुआ होगा। अब आप बताओ कैसे चेक करूंगा कि सर मेरा इनकम टैक्स प्रॉपरली फाइल है। आपका जो भी कंपनी है उस कंपनी का एक पैन नंबर होगा, ठीक है। आपका प्रोफेशनल से बोलो कि भैया मेरे को पैन का आईडी, मतलब मेरे इनकम टैक्स का आईडी पासवर्ड दे दो, GST का आईडी पासवर्ड दे दो। आप उसमें लॉगिन करो। लॉगिन करने के बाद आप दोनों में डैशबोर्ड, अभी आप इनकम टैक्स की बात करो या GST की बात करो, GST आप जैसे ही लॉगिन करोगे ना, आपको ऐसा एक बॉक्स जैसा इंटरफेस दिखेगा, इनकम टैक्स का बोल रहा हूँ, ऐसा एक इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। यहाँ बहुत कुछ लिखा रहेगा, यहाँ बहुत कुछ लिखा रहेगा, ठीक है। सामने जो असेसमेंट के लिखा है, जस्ट उसको क्लिक करेंगे ना, आपको पूरा ड्रॉप डाउन में दिखा देगा कि क्या चीज़ है क्या नहीं है, फाइलिंग हुआ है नहीं हुआ है, कितना आपका टर्नओवर है, क्या था, सब दिखा देगा आपको। Just need to click on it, ठीक है। बहुत बेसिक है, आप कुछ भी गड़बड़ नहीं करोगे उसमें, चाह के भी आप गड़बड़ नहीं कर सकते हो। तो इस बात को मत डरना कि मैं अगर इनकम टैक्स लॉगिन करता हूँ तो कुछ गड़बड़ हो जाएगा, वैसे ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। गलती से कुछ भी क्लिक करने से कुछ भी फाइल नहीं होता है, पहला चीज़। नेक्स्ट, GST में क्या होता है, GST का आप जैसे ही लॉगिन करोगे ना, GST का भी आईडी पासवर्ड मांग लीजिए, जैसे ही लॉगिन करेंगे आपका फाइलिंग हुआ है कि नहीं, फर्स्ट पेज डैशबोर्ड खुलता है ना, वहीं पे दिखा देता है कि आपका फाइल है कि नहीं। आपको रेड कलर से दिखा देगा नॉन कंप्लायंस रहेगा और ग्रीन कलर से दिखा देगा कंप्लायंट रहेगा। तो आप बेसिक इन डेप्थ तो एक्सप्लेनेशन चेक नहीं कर पाओगे, very much sure, but basic आप समझ जाओगे कि आपका इनकम टैक्स की फाइलिंग हो चुकी है, आपकी GST की फाइलिंग हो चुकी है। या फिर डॉक्यूमेंटेड प्रूफ आप ले सकते हो कि भैया मेरे को मेरा ITR का एक्नॉलेजमेंट और ITR copy दे दीजिए, that's sufficient, ठीक है। GST के केसेस में भी से आप उनसे अपना GSTR 3 भी ले सकते हैं, GSTR 1 ले सकते हैं, अगर आप ये हार्डवर्क नहीं करना चाहते हैं तो। नेक्स्ट, ROC में भी क्या होता है ना, डॉक्यूमेंटेशन होता है और फाइलिंग का काम होता है। डॉक्यूमेंटेशन की अगर मैं बोलूँ तो डॉक्यूमेंट के केसेस में आपके अलग अलग रजिस्टर्स होते हैं, रिकॉर्ड्स होते हैं, like register of members, debenture holders, register of share holders, अलग अलग रजिस्टर्स होते हैं, रजिस्टर ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है, चार्ज के रजिस्टर। तो ये सारे रजिस्टर अल्टीमेटली बनाने पड़ते हैं। बट one person company में क्या है ना, मैं ही तो डायरेक्टर हूँ, मैं ही शेयर होल्डर हूँ, मैं अपने ही अगेंस्ट तो कभी जाऊँगा नहीं, ठीक है, तो बनाते नहीं है लोग, ओके। एंड ऐसा भी नहीं है कि ROC आपके घर में कल को आ जाए, अचानक से बोलेगी कि रजिस्टर ऑफ मेंबर दिखा दो, it's not possible at all, इतना आसान नहीं है। ROC आने से 15 दिन पहले आपको नोटिस भेजेगी और 15 दिन में आप सारे रजिस्टर्स को प्रिंट मार के एक नाम हर पेज पे लगा के वापस रेडी कर सकते हो, ठीक है। सो इसके लिए पैसा खर्चा करना I don't think worth it है, ठीक है। नेक्स्ट, इसके अलावा भी होता है लाइक अपना डिस्क्लोजर, जो डायरेक्टर का डिस्क्लोजर जाता है वो सब चीज़ जाता है, तो I don't think it is required, आप मत करो तो भी चलेगा, ठीक है। आप आराम से बाद में प्रिंट करके, आप ये मत बोलना कि भैया नॉन कंप्लायंस सिखा रहे हो, मैं सिखा नहीं रहा, मैं बता रहा हूँ, दुनिया ऐसे करती है, आप ऐसा मत करना, ठीक है, डिस्क्लेमर था ये। Now filing के केसेस में क्या होता है ना, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्म है। अब ये फाइलिंग, ये जो खतरनाक चीज़ है ना, ये लोग ROC को बहुत लाइट लेते हैं, ठीक है। बहुत ऐसा मैंने देखा है, बहुत सारा ऐसी कंपनी देखी जो ROC को बहुत लाइट लेते हैं, बोलते हैं कि हाँ ठीक है ना, हमारे भाई हमारे सी साहब ने इनकम टैक्स कर दिया, GST कर दिया, तो कर ही दिया होगा, सब तो हो ही गया है। नहीं सर, आप अगर इनकम टैक्स का फाइलिंग नहीं करते हो ना तो आपके ऊपर मैक्सिमम 5000 तक का पेनल्टी लग सकते हैं बस, और वो भी अगर प्रॉफिट नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप वो भी अगर नहीं फाइल करते हो तो एक बार को आप बच सकते हो। हार्ड कुछ बहुत हार्ड एंड फास्ट रूल, बहुत मतलब मरने वाला स्थिति नहीं आने वाला है, ठीक है। GST एक बार आप डिले फाइल करते हो तो मैक्स टू मैक्स कंसिक्वेंसेस क्या होगा, GST आपका सरेंडर हो जाएगा, सिर्फ GST surrender होगा, कंपनी पे आज नहीं आता, कंपनी चलेगा, वापस से आप पेनल्टी वेनल्टी भर के GST start करते हो तो it's very easy process, बहुत टाइम टेकिंग नहीं होता है, ईजी हो जाता है। बट ROC के केस में क्या होता है ना, एक बार आप यहाँ पे नॉन कंप्लायंस हो गए, यहाँ पे पेनल्टी पर डे 100 करके बढ़ती जाएगी। अब ये कब तक बढ़ेगी पता है, कोई नहीं जानता, बढ़ती चली जाती, ठीक है। ऐसा मैंने बहुत केसेस देखा है ऑनेस्टली, ऐसा मैंने बहुत केसेस देखा है जहाँ पे ROC के नॉन कंप्लायंस की वजह से कंपनी को लोग को छोड़ना पड़ जाता है, कंपनी एज it छोड़ देते हैं कि भाई कंप्लायंस करने जाऊंगा तो मर जाऊंगा, कंप्लायंस नहीं कर सकते सर, पैसा ही नहीं, क्योंकि एक फॉर्म फाइलिंग का जो उसका नॉर्मल फीस आता है 300 रुपये, और धीरे लेट नॉन कंप्लायंस की वजह से फाइलिंग का फीस आता है 70,000, 40,000, 80,000, ऐसा फीस आता है एक फॉर्म का, ठीक है। I have seen 70,000 लोग पे करते हैं, मतलब पेमेंट मैंने नहीं किया है, उनका यूजर नेट बैंकिंग लेके मैंने पेमेंट किया, बट अकाउंट से 70,000 रुपया कट रहा है एक फॉर्म के लिए, दो फॉर्म के लिए 1,40,000 रुपया दो फॉर्म का कट रहा है। क्यों कट रहा है? Because of that non compliance. वो 1,40,000 मायने करता है बॉस, ठीक है। खैर जो भी है, फाइलिंग में क्या क्या आपका इंपॉर्टेंट आता है वो समझ लो। पहला फॉर्म आता है आपका जो DPT 3, ये आप चेक कर लो आपकी कंपनी का फाइल हुआ था कि लोन फ्रॉम डायरेक्टर होगा तो डेफिनेटली फाइल हुआ होगा, अगर डायरेक्टर से लोन नहीं है तो फाइल नहीं भी हुआ है तो चल जाता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, it's not hard and fast, acceptable है। सेकंड कंप्लायंसेस क्या क्या था सर जो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था? नेक्स्ट आपका DIR 3 KYC, ये क्या होता है ना, ये 30 सितंबर से पहले करना था आपको, ठीक है, और ये कब करना था? 30 जून से पहले आपको करना था, ठीक है। DPT 3 30 जून से पहले आपने किया था, बहुत बढ़िया, और DIR 3 KYC 30 सितंबर से पहले किया था तो बहुत बढ़िया, ठीक है। अगर नहीं किया सर DIR 3 KYC और वेटिंग टाइम तो अब 5,000 रुपया लगेगा, और ये 5,000 आज भी लगेगा, आज से एक साल बात करोगे तो भी लगेगा, आज से 2 साल बात करोगे तो भी 5,000 से अमाउंट बढ़ के नहीं बढ़ने वाला नहीं है, ठीक है। This 5,000 is a fixed amount, ठीक है। एक्चुअली मेरा भी डायरेक्टरशिप वगैरह अपने यहाँ पे फॉर्म में भी एक दो जो बंदा है जो डायरेक्टर है, ठीक है, मतलब कंपनी फॉर्म किया हुआ है एंड they are director. तो कुछ ऑफिशियल साइट्स है, मैं नाम नहीं लूँगा ऑन पब्लिक डोमेन पे, ठीक है, उनका उनको कॉल आता है एंड they are saying कि भैया अगर आप DIR 3 KYC नहीं करते तो 2 साल बाद आपके ऊपर 1.5-2 लाख की पेनल्टी लग जाएगी। DIR 3 KYC के लिए DIR 1.5-2 lakh की पेनल्टी कभी नहीं लग सकती। आप 5 साल बाद भी करोगे तभी भी आपकी जो नॉर्मल फीस रहेगी बस वही रहेगी, ठीक है। इसके लिए कोई पैनल एक्शन नहीं होता है, वो नॉर्मल फीस आप फीस दे सकती है, गवर्नमेंट पेनल्टी इम्पोज नहीं कर सकती, ठीक है। तो ये बात एकदम क्लियर रखिएगा, कभी भी DIR 3 KYC के लिए लोग आपको कॉल कर सकते हैं, because अगर आपका डेन नंबर है तो definitely you may get a call from some institution, कुछ बड़े फर्म्स वगैरह हैं वहाँ से आपको कॉल आ सकता है। वहाँ से अगर कॉल आता है तो ये बात याद रखिए, KYC को लेके 5 लाख का पेनल्टी नहीं आता, 2 लाख का पेनल्टी नहीं आता, यहाँ पे मैक्सिमम 5,000 का है। तीसरा काम क्या है सर? तीसरा है आपका 30 सितंबर 2024। बेसिकली 30 नहीं बोलना चाहिए मेरे को, 28 सितंबर 2024 में बोलता हूँ। क्यों? क्योंकि 180 दिन मिलता है from the end of the finance, 180 days from the end of the finance year. इसके अंदर आपको अपनी कंपनी का AOC 4 भर लेना था, आपको अपनी कंपनी का MGT 7A भर लेना था और ADT 1, ये तीनों फॉर्म आपका इस पीरियड के अंदर फाइल हो जाना चाहिए था। अगर फाइल नहीं हुआ है तो AOC 4 का अब जो लगेगा वो लगेगा आपका पर डे 100 रुपीज़ के हिसाब से फीस। अब मैं दिखाता हूँ कि आप कैसे चेक कर पाओगे कि आपकी कंपनी का कंप्लायंस हुआ है या नहीं। MC की साइट पे आइए, MC की साइट पे आ जाइए, आराम से लॉगिन वॉगिन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। MC service पे पहला क्लिक करना है, फिर वापस इस पर होल्ड करना है माउस, नीचे आइए, चेक एनुअल फाइलिंग स्टेटस पे जाइए, ठीक है। यहाँ पे अपनी कंपनी का नाम डालिए, सबमिट करिए, ठीक है। जो भी नाम आपका कंपनी का है वो डाल के, और पूरा नाम नहीं डालना है, आधा भी डाल के आप सबमिट करोगे तो देख सकते हो। सर्च करके सॉरी यहाँ पे इस सर्च बटन पे क्लिक करना है, यहाँ पे नाम डाल के सर्च करना है, ठीक है। सर्च करिए, कंपनी के नाम पे क्लिक करिए, आपका सारा AOC 4 MGT 7 ADT 1 तीनों फॉर्म दिखा देगा। अगर नहीं दिखाता है तो it's a serious concern for you, आपका कंपनी का बेड़ा गर्क होने वाला है, ठीक है। बुरा मत मानिए, but this is fact, hard and fast. में जो सच्चाई है, कड़वा सच वो बता रहा हूँ। ऐसा बहुत सारा कंपनी है जो कंपनी बंद हो जाता है because of non compliance. आप लोग कंप्लायंस को सीरियस नहीं लेंगे, कल को कंपनी आप नहीं चला पाएंगे, ठीक है। तो ये अगर आपका हो चुका है तो you are done. आप इस साल के लिए 100% कंप्लायंट कंपनी का अवार्ड जीत जाते हैं, कोई प्राइस है तो इनको, ठीक है। सो आपका कंप्लायंस कंप्लीट हो जाता है। इसके अलावा आपको और कोई खास कंप्लायंस करना नहीं होता है, 1% कंपनी एंड। अब आप आराम से अगले साल के लिए वेट कर सकते हैं। अब अगले साल अप्रैल से लेकर सितंबर तक का टेन्योर में फिर से आपको कंप्लायंसेस के लिए रेडी रहना होगा, ठीक है।
अगर आपका स्टिल कोई भी डाउट है बॉस, तो कमेंट सेक्शन जिंदाबाद, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप वहाँ पे जो भी कमेंट करना चाहते हो, जो भी इच्छा आप कर सकते हैं। इसके अलावा गूगल का हमारा फॉर्म भी दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ आप फ्री कंसल्टेंसी के लिए अप्रोच कर सकते हैं। आपका one person company से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो I am here to guide you कि क्या क्या चीज़ है क्या क्या नहीं है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, एक चीज़ मेरा यहाँ पे छूट रहा है, ये AOC 4 M07 ADT 1, ये तीन फॉर्म तो आप देख रहे हो, इसके साथ साथ आपके हाथ में होना चाहिए auditor report. It is not required कि आपके पास फिजिकल हो, सॉफ्ट कॉपी भी well and good. Balance sheet, balance sheet के साथ उसका PL बाकी उसका एनेक्सचर, डायरेक्टर रिपोर्ट, ये तीन डॉक्यूमेंट आपके पास एटलीस्ट होने चाहिए। आपके इलेक्ट्रॉनिक मोड में हो, फिजिकल फॉर्म में, not to worry, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, आपके पास होना चाहिए। और एक्चुअली यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक या फिजिकल का बात मतलब फ़र्क इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि जहाँ पे डायरेक्टर साइन करके स्टैम्प करेगा वही फिजिकल, वही ओरिजिनल माना जाता है, ठीक है। तो आप साइन करके दे सकते हो, जो जितनी बार भी प्रिंट करना स्टैम्प करके साइन कर दी, that will be sufficient and valid. AOC 4 M07 ADT 1, ये तीन आपका फॉर्म और ये तीन आपका डॉक्यूमेंट, एटलीस्ट अगर आपके पास इतना है तो you are well compliant for the ROC as well, ठीक है। तो I hope आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। one person company हो तो अभी तक आपका सब कुछ हो चुका है। अब अगर अभी भी बाकी करके बैठे हो, नॉन कंप्लायंस करके बैठे हो, तो भैया बेड़ा गर्क है, जीवन नर्क है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद। शायद हम लोग वन पर्सन प्राइवेट कंपनी के सारे कंप्लायंसेस को मैं कंप्लीट कर दूंगा। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, because मैंने ईच एंड एवरी कंप्लायंसेस क्या क्या होते हैं one person company के, वो सारे मैंने कवर किए। अगर आपने इन डेप्थ अच्छे से समझा इस वीडियो को तो I very much sure आपका नॉन कंप्लायंस बिल्कुल नहीं होने वाला है नेक्स्ट ईयर से, ठीक है। इस साल हो गया तो कमेंट करके बताओ क्यों हुआ, क्या रीजन था, कैसे उसको ठीक कर सकते हो, we can help you for that, okay. चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।